तो आज हम बात करेंगे Nokia 9 की तो Nokia 9 की यह निज आ रही है कि Nokia 9 लेकर आ रहा है Front Facing Dual Camera तो वह भी होगा 5 Megapixel का तो आपको यहां पर confirm कर दें तब 5 Megapixel Selfie Camera on Nokia 9 विए एक्चुली एडूल कैमरा तो जो 5 Megapixel Selfie Camera जो होगा वह सकते हैं दो 5 Megapixel के यहां हो सकते हैं एक 5 Megapixel का यह एक और कोई Megapixel हो तो यहां पर अगर हम पूरी न्यूस पढ़ें तो हमें यह पता रहेगा कि एक FCC Listed चिकोनी चिकोनी जो भी है CKEC Model जो कि इसके manufacturing होगी जो भी इसकी तो उन्होंने यह confirm करा है कि जो हो सकता है वो यह हो सकता है कि जो front facing हो वो dual cameras हो तो जो भी company का नाम था हो सकता है बस इतनी news ती मैंने आज इतनी बताना था आपको तो आपको अगर कुछ camera के specs बताएं तो camera जो होगा f2.2, f2.0 aperture का होगा और एक lens होगा f2.4 aperture का अगर aperture ज्यादा है तो मतलब कि वो portrait photos भी अच्छी रह सकता है तो जो resolution of 1080p 4K भी हो सकता था तो यह confirm होगा है यह वैसे कि बहुत बड़ी बात तो है नहीं बट आजकल जो front camera चला है एक तरह से कह सकते हैं ट्रेंड चला है यह कुछ भी चला है इंडिया में तो चला है जो कि OPPO Vivo ने कर रहा है बहुत बुरी बात है जो कि इस सिर्फ camera camera दी है बट नहीं Nokia से यह उमीद नहीं कर सकते है नोकिया एक अच्छी कंपनी है मेरे साब से बहुत अच्छी कंपनी है जो कि आपको बहुत अच्छा एक software प्रवाइड कर रही है जो कि बहुत fast होता है जो कि मैं Nokia के software बहुत बरोसा करता हूं जो Android का ही है बट वो अन्होंने optimizer से कर रहा है जो कि बहुत fast है जो कि Nokia 6 ऐसा device ह जिसमें बहुत cheap processor लगा 430 snapdragon 430 फिर भी वो बहुत fast है जो कि बड़े-बड़े फोनों को बचाड़ा है उसने तो अगर आपने देखना है तो चैनल कोगा ZTEK के उन्होंने वीड़ डाली थी तो आप जाके देख सकते उनके चैनल पर Nokia 6 वर्सेस S8 यह S7 तो दोनों को बचा यससाब कर वगा को सकता है तो यह 9 यह मैं तो मानता हूं आइस नोकिया नोकिया है तो आख्या झाल में अधियो और डेते हैं यही थी आज की निजी मिलते हम को गुलू वीड़ीयो चैनल को ताकि आप देख़ए मरि pareil लीड़ी इस वीडियो तो मिलते हम गुलू वीड़े मेह